ICSC की गच्छा बारीवी के प्रेडाम खोशित कर दिये गए हैं चतिसगर के मुख्य निर्वाशन पदादिकारी सुपत्री शद्दा साहू चतिसगर में पहले इस्तान पर रही है उन्होंने 98.75 प्रदेशत अंक अर्शितकर पूरिर प्रदेश में पहला इस्तान हासिल किया है ICSC में टॉपर रही स्रद्दा साहू इस वक्त हमारे साथ है आये उसे जानते हैं उसके क्या कुछ कहना है जी स्रद्दा जी आपको स्वराज एक्स्प्रेस के गोर से बहुत-बहुत बढ़ाई आप कैसे इसको स्कोर की, क्या था आपके पढ़ाई के रण निती यही था कि एकड़म फोकस और कॉंसेंट्रेशन से बैठना था जो भी सिलेबल्स था एक्जाम के पहले उसको बेफिनेट शेडियूल में करके मैं पढ़ती थी कोई ऐसा ट्रीक जो पढ़ने के लिए अपने अपने लिए नहीं, ऐसे कोई ट्रीक थो नहीं था, मुझे यह सब्जेक्स बहुत पसंद है तो बस यही था कि मैं बहुत उसको पैशन और लगन से पढ़ती थी कौन से सब्जेक्ट था अपका और खासकर कौन से सब्जेक्स ज्यादा पसंद है मेरे सब्जेक्स थे इंग्लिश, जोग्रफी, माथमेटिक्स, एकोनोमिक्स और पॉलिटिकल साइंस तो मुझे उसमें से सारे सब्जेक्ट पसंद है रूटीन क्या थे आपके पढ़ने के रूटीन ऐसा कुछ नहीं था जब भी मुझे ऐसा लगता था कि मेरा फोकस पीक पे चल रहा है तब मैं पढ़ती थी और जब मननी लगता था तो थोड़ा ब्रेक ले लेना ममी पापा के साथ बैठना ऐसा था फैमिली का सपोर्ट कैसे था आपका ये पंडे लिखने में क्या कुछ हिल्प करते थे ऐसा है कि मैं हमेशा से से सेल स्टडी करी हूँ तो फैमिली सपोर्ट तो हमेशा से था ममी पापा को हमेशा से भरोसा था कि मैं कर लूँगी तो जब भी मेरा मोराइल डाउन होता था वो लो हमेशा बोलते थे कि नहीं हो जाएगा बहुत ही अच्छा लगा तो फिल्स प्राउट तो बीर पेरेंट सब्दा बता रहे हैं कि उनके पढ़ने में आपका महत पूर्ड भूही चाहा है आप समय निकाल कर देते थे इतना बीजी होने के बाद भी कैसे हैं समय तो बहुत नहीं निकाल बाते थे लेकिन जब जरूत होती थी या कुछ उसको डाउट्स क्लियर करने होते थे तो तो बहुत समय निकाल लेते थे कोशिश थी कि उस सपोर्ट बढ़ गया और मैं रेख राम के साथ सत्य राच्भू